वेल्गम बैग तो माई शैनल सो फ्रेंट्स बहुत सारी कॉमेंट्स आ ली थी कि बटर ग्री भी दिखाओ और नॉन रोस्टेट नाहूमट भी दिखाओ तो यस नॉन रोस्टेट नाहूमट की बैग भी मैं खोल चुकी हूँ क्योंकि ओडर तो जिनके भी ओडर है इसी में स सबने से जा रहे क्योंकि यह अपना स्टॉक है और यह वाला जो है यह फाफडा बटर ग्रे जो था या बटर ग्रे नॉर्मल वाला था वो थोड़ा सॉफ्ट में था बट इस बार यह बटर ग्री जो है मैंने पूरा क्रंची वाला लिया है जिसको भी छहीए बिल्कुल ब मैंने स्टॉक लिये हैं सब क्रंची वाले लिये हैं कि अब फोकस फोकस अभी आपको दिख रहा होगा यह फाफडा बटर ग्रे है यह बटर ग्रे से थोड़ा सा कम क्रंची है मतलब जिसको हलका सा गमी भी पसंदे वह इसको ले सकता है चीक्या अपने पास डबल रोस्टे सबसे जादा होती है ठीक है कि अपने पास बटर ग्रे में बहुत सारी वेराइटी मिल जाएगी तो यह अपना फाफड़ा वाला बटर क्रे मिल जाएगा वह से थोड़ा ज्यादा क्रंची आएगा इसको देखो कि नहीं किया है तो यह सब इस पर रहता है वह में लेकिन ज अच्छे से क्लीन करके ही पैक करके डालती हूं चीक है और यह तो मस्त क्रंची वाला इस टौके बटर रेका इस बार मैंने ज्यादा गमी नहीं लिए बट यह इस इसमें थोड़ा सा हलका फूल का गमी है तो जिनको गमी पसंदे वो लोग ले सकते इसको और डबल रोस्ट पूरा क्रंची इसके अलावा आपने पास रेड बटर रहे हैं जो आप लोग जानते हो वाव क्या लेयर्ज ना कि देखो कितना सुन्दर यह सबसे क्रंची स्टॉक है रेड बटर यह लो बटर गरे मतलब बहुत क्रंची बहुत हार्ड और क्रंची है और यह थोड़ा कॉ क्रंची नहीं मिलेगा आपको मुझे तो पर्सनली बहुत इच्छा लगा देखो देखो रेड बटर गरे वाव कित तरा सुन्दर दिख रहे है ना वेट में फोल्ड करके दिकाते हैं तो गैस यह देखिए यह है रेड बटर गरे लाइट आती है इसके वेज़े से फिर कल अब बहुत अच्छा स्टॉक है अपना रेड का भी और रेड मतलब फिर पूरा रेड यह निए उसमें यलो मेक्स है या वाइट मिक्स है या ब्लैक मिक्स है यह पूरा रेड है आप लुक देख सकते हो वेगि मिन स्पेशली बन्वाके लिए होए तो यह वैसा वाला है य पूरे यूटूब पर ऐसा स्वाप नहीं मिलने वाला यह देखू रोष्टेडी है सारे ही सारे जिसको नोन रोष्टेड में थोड़ा सची तो ऐसा मिल जाएगा बट यह रोष्टेडी था यह पीस तूट जाते है और यह तबीक पिस है ना बहुत सुन्दर है बहुत यह पूरा रैडी है हाँ देखो आपको कलर बताती है यह वाइट था यह रैड है ठीक है यह जादा रोष्ट करते हैं इसकी वज़े से इसका कलर जो है चेंज हो जाता है और बाकी मेरा फेवरेट पर्सनल फेवरेट है यहलो बटर ग्रेर इसका मैं यह ओपन कर लेकिए यह द कि पेले वाइट होता है फिर हलका सब्सक्राइब तो यहलो त닉ता है आता है और रोफ्ड करेंगे तो और रेडिचो टिंट आ जाती है बटर ग्रेर की है तेस्ट अलग हो जाता है यह देखो कितना मस्त चंग इतना क्रंशी है ना तो यह सारा बटर ग्रे लवर्स के लिए है जल्दी जल्दी आप लोग ओडर दीजिए ठीक है इतने दिन से बटर ग्रे का श्रॉक अच्छे से नहीं दिखा पा रहे थी नाकूमट्स में सारा दिखाया है हाँ खाली नून न किवरेट स्टॉक ओके यल्लो है तो यल्लो ही मिखने वाला है यह दिखी कि तमल्स दिख रहे हैं ना तो गाइज वेट इस ओवर और यह है अपना नॉन रोस्टे नाकूमट्स देखो कितना बैस्ट है इस बार का जो स्टॉक है ना नॉन रोस्टेट का बहुत अच्छा आया है यह देखो यल्लो वाले बहुत सादा है पिंक वाले है और तोड़ी से क्रीमि है हल्के से माइनर क्रीमि है सो फ्स टॉक है बड टेस्ट वैस बहुत अछह है बहुत है इस यह सन्फलावर का का है और इसमें भी पिंक प्वलंक सक्यर के और इसले बहुत अच्छा है यह अपना नॉन रॉष्ट का स्टाव में है जब यह इतना क्रीमी और अच्छा टेक्शर वाला है अभी रेडिश में है यह लो यह टेक्श्चर है यह जो है यह चुरा है यह दोट जाता है यह देखिए यह पिंकिश आपको देखी रहा है क्रीम है क्रीम चंक है इस बार जो क्रीम चंक आया है ना यह ना बहुत अच्छे लग रहे खाने में, मतलब बहुत अच्छा इसका टेस्ट है, सौफ्ट भी है, क्रंची भी है, और अर्दी निज़ भी है, मतलब जो जैसा टेस्ट चाहिए न वैसा है, यह पूरा, बहुत सारे ऐसे चंक है, और जैसा नॉन रूस्टेट नकूमट हो यह देखे, और मैं हर वीडियो में कह देती हूं, आज की वीडियो में भी बता ही देती हूं, और नॉन रूस्टेट में सब मिक्स आएगा, ठीक है, सेपरेटली में, आप लोग मांगोगी कि यह क्रीमिश वाले ही देदो, येल्लो इशी देदो, ऐसा नहीं होगा, जो भी है, पिंक भी होगे, तो उसमें एड कर दूँगी, चीक है, बहुत अच्छा टेक्शर है, और बहुत अच्छा तेस्ट है, नॉन रूस्टेट नकूमट का, ये देखो, सॉफ्ट देखो, प्रंची भी फील होता है, सॉफ्ट भी फील होता है, ये गमी नहीं होती, जादा नहीं तोड़ूँगी, इस बर, लास्ट टाइम स्टॉक में बहुत सारे चंग तोड़े थे, फिर नुकसान मेरा ही होता है, ये देखो, जादा जादा नहीं तोड़ूँगी, चीक है, और खुश्बू तो, ओ माई कॉड, क्या अला जवाब है, इस तरह के टेक्श परटिंग करके अलग नहीं करने वाली, ये देखो, ये वाव, वाव, ओसम, ओसम, देख रहे हो आप लोग, नॉनरुष्टिंट अकोमट, बहुत अच्छा, बहुत मस्ता आया है, पेट, थमनेल ले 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 ते, पुचल ले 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 ये पींक है, ये एक चंड को आधा पेमिंट ले लो, बाद में आधा ले लो, ऐसा नहीं होता है, विश्वास वाली बात भी नहीं होती है, ठीक है, कल को आप मेरे पैसे लेके भाग जाओगे, तो मैं का जाओंगी, ये कुछ कस्रमर्स के लिए जो बहुत मगजमारी करते, फिल ले लेते चुघ होँदे पार तो बाप्रेतनी सारा होँदे है ना betानी सकती, बहुत चूड हुए है, पूरा क्रीमी क्रीमी टेक्ख surrender है। मैं को टिने है, बहुत अचे है, माउत वॉर्टरिंग सी आपनी 16 है, मैं अदिपना लेके पूरा आच्छा से ayamates उसकी साथ में विडियो ब तो प्लेट में लेके बैखती है किसी बाउल में लेके बैखती और दिखा देती कुछ अच्छे चंग उठा के बड़ मैं ऐसा नहीं करती मैं पूरा जैसा है जो है एज इस दिखाती और यहीं चीज जाती है मैं पास और तो एक्ष्ट्रा कुछ स्टॉक रखा निए गर में क कि मैं और भी कुछ दिखाऊं और सिद्धू कुछ और ऐसा तो नहीं होता जो दिख रहा है वहीं मिलने वाला है क्योंकि यहीं श्टॉक है है ना नकुमट का जाड़ तो नहीं होगा है तो ऐसे आड़े तेड़े सवाल ना करे होते ही कुछ लोग प्रेशन करते हैं ग्रेवाला ही दून रही थी कली मैंने कली आप रसो दो जिन से तीन दिन से नोन रोस्टेट के वी ओर्डर जारे लास्ट वाला स्टॉक तो सारा ही आउट है अपना कुछ बचा ही नहीं है देख रहे हो यह ग्रेश है दिख रहा होगा आपको तो सब मिक्स मिलने वाला है पिंकेश ग्रेश ख्रीनेश वाइटेश सारे चंग के अपने नोन रोस्टेड में डेफिनेटली आप लोग बाई कर सकते हो और बार बार कॉमेंट करो मत या बार बार मत मैसेज करो और हाँ यह चीज़ भी मैं हर वीडियो में ही बता देती हूँ तो यस मेरा स्टॉक थोड़ा सा कॉस्टली है, आप लोगों को कॉस्टली ही मिलेगा थोड़ा सा, बाकी किसी के साथ मेरी कंपेरिजन ना करें, आपको जमता है, आप लीजिए, नहीं जमता है, मत लीजिए, और किसी को इस चिस से प्रॉब्लम नहीं होना चीए, बरावर, मै मैंने अपना स्टॉक मंगवाया, बनवा के लिया, मैं अपने हिसाब से अपने मार्जिन रखे सेल कर रही हूँ, तो किसी को इससे कुछ प्रॉबलम होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, मेरे पैसे, मेरे स्टॉक, मेरी महनत, उतनी सारी पैकिंग करो, पैकिंग में भी बहुत टाइम लगता है, ऐसे इजिली नहीं होती है, तो मेरी महनत है, किसी को इससे क्या प्रॉबलम होनी चाहिए, कि अगर मैंने इसका रेट इतना रखा या इतना रखा, मैं वैसा सर्वीस भी देरी हूँ, वैसा ओन टाम डिलिवरी भी देरी हूँ, है ना, उतना अच्छे से क कॉस्टोमर्स को रिपलाई भी जाता है, तो यह सब मेरी महनत है, किसी और को कि इससे कोई प्रॉबलम नहीं होनी चाहिए, तो प्लीज मुझे आके बार-बार मत बोलो, यार अब ये इरिटेटिंग हो रहा है, मेरे लिए, सच में, ये चीज़े बहुत बेकार है, अगर, और end of the day, आप लोग कुछ भी कर लो, हर इक इंसान अपना नसीब का खाता है, मैं हर वीडियो में बोलती हूँ, तो कोई कुछ भी कर लेगा, मेरे नसीब में जितना लिखा है, मुझे मिलना है, ठीक है, कोई सब कुछ कॉपी कर सकता है, सब कुछ चोरी कर सकता है, पर इसी सब करने की बात हैं, एक करोड रुपे का एक किलो नहीं दे रही हूं, वही नॉमिनली प्राइज है, उसमें मैं थोड़ा ही मार्जिन रखा है, ठीक है, तो मुझे सुना के मत जाओ, फलाना तो इतने में दे रहा है, फलानी तो इतने में दे रही है, मत करो ऐसा, उन लोग मार्जिन सेट जीए रहा है वो लोग लोग उतने में देर है उसमें कोई बुराही निया कोई प्राप्लम नहीं है वो उनकी विश्च है यह मेरा बिजनस है चीक ह्चलओ अ यह डिखो यह पूरा वायटिश चंक है क्षेल टींट वाले थे चु aspirable i पिंक आजा भाई यह पिंक देख किता मस्ता आया है ना देखा आपने बहुत बहुत अच्छा है बहुत सच में नोन रुष्टिट नकूमट का टेस्ट और फ्लेवर मुझे फर्स टाइम अच्छा लग रहा है अधर्वाइस में नोन रुष्टिट की फैन नहीं हूँ आप लोको पता है ब्लाक हॉल में मुझे पसंद है सो चलू मिलते है नेक शड़ों में बाबाई